दोस्तों तो आज मैं आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर और आज मैं आपको बताऊंगा कि जो प्रेग्नेंट बकरियां होती हैं उन्हें क्या खिलाना चाहिए, उनको डाइट में क्या देना चाहिए। जो प्रेग्नेंट बकरियां होती हैं उनकी डाइट में क्या देने से क्या फ़र्क पड़ता है और डाइट इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस क्यों है। अगर आप खुद खुद भी देख लीजिए, अगर आप खुद अगर खाना ना खाएंगे तो आप बहुत कमज़ोर हो जाएंगे, आपके शरीर में एनर्जी नहीं रहेगी। उसी तरह जो बकरी होती हैं, जानवर होती हैं या कोई भी जीव होता है, अगर आप उसको सही डाइट नहीं देंगे तो वो खुद भी कमज़ोर हो जाएगा और अगर वो प्रेग्नेंट है, फीमेल है, उसके अंदर बच्चा है तो वो बच्चा भी कमज़ोर हो जाएगा। और ये चीज़ें जो होती हैं बहुत ज़रूरी होता है। अगर आपने इन चीज़ों पर ध्यान दे दिया तो आपके जो जो भी आप जानवर पालते हैं उनकी प्रोडक्टिविटी अच्छी होती है, वो उनका बच्चा भी अच्छा रहेगा और जब वो बच्चा दे देंगी तो उनकी दूध की जो प्रोडक्टिविटी है बढ़ जाती है। इसलिए आप जब भी बकरियां पालते हैं उन्हें अच्छी डाइट दें। सबसे पहले तो उनको हरा चारा दें। हरा चारा के साथ साथ सूखा चारा जो होता है भूसा, उसमें उन्हें दाना मिला के दें। तो हम अपनी भैंस को कपिला आहार खिलाते हैं तो वही कपिला आहार हम इसको भी दे देते हैं, उसी भूसे मिला के थोड़ा बकरी भी खा लेती हैं। जितना इनको खाना होगा खाएंगी, बाकी सारा भैंस को डाल देते हैं। बाकी इन्हें इनके लिए मैंने अपने प्लॉट पे हरे जो पेड़ पौधे लगा रखे हैं जो बकरी पत्ता खाती हैं, जैसे शहतूत का लगा रखा है, गुलर का लगा रखा है, तो वो पत्ते भी खा लेती हैं। बाकी हरा चारा हम लोग बाहर खेत से लेके आते हैं वो भी दे देते हैं। इसके अलावा भी बहुत कुछ देना पड़ता है इनको, जैसे आप इनको गेहूँ दे सकते हैं। अब जैसे ही आपकी बकरी बच्चा दे देगी तो आप इनको कैल्शियम भी दें, ताकि जो भी जानवर होता है जो दूध देने वाला होता है उन्हें कैल्शियम ज़रूर दिया करें, ताकि इनका शरीर कमज़ोर ना पड़े। बाकी जैसे कि जो मेरी ये बकरी है, ये ब्राउन कलर की, ये करीब ये तीन से चार बार ब्याह चुकी है। और जो मेरी ये दूसरी बकरी है, ये जो वाइट और ब्राउन में है, ये फ़र्स्ट टाइम प्रेग्नेंट हुई है। और जो बकरी आपकी फ़र्स्ट टाइम प्रेग्नेंट होगी उसमें आपको काफ़ी चीज़ें, नई नई चीज़ें दिखाई देंगी, जैसे कि वो आपको जो उसके थन होते हैं वो धीरे धीरे बढ़ेंगे और जैसे जैसे बकरी पुरानी होती रहेगी उतनी अच्छी होती जाती है। जो पहली बार बकरी ब्याती है तो ना ही इसका दूध अच्छा होता है, ना ही बकरी ज़्यादा बच्चे दे पाती है। और जैसे जैसे उसकी ब्यात बढ़ती रहेगी, पहली बार में शायद वो एक बच्चा दे या दो दे, लेकिन दूसरी बार में वो तीन भी दे सकती है या दो दे सकती है। ऐसी इनकी ब्यात बढ़ती रहती है। तो आप जो वेट करेंगे, ऐसा नहीं कि आपने पहली या दो बार बच्चे बकरी ने दिया और अपने बकरी को बेच दिया। बकरा हो या बकरी जितना पुराना होता है उतना अच्छा होने लग जाता है। तो अगर आपको पहचान करनी है कि बकरी प्रेग्नेंट कैसे हुई है, प्रेग्नेंट हो गई है या नहीं हुई है, गाभिन है या नहीं, तो सबसे पहले आप उसके थन चेक कर लेंगे। थन का साइज़ धीरे धीरे इंक्रीज होता है। आप नॉर्मल बकरी के अकॉर्डिंग पहली जो बियार पहली बार जो गाभिन होती है उसको चेक कर सकते हैं। धीरे धीरे थन में ग्रोथ आता है। उसके अलावा जो बकरी की जो ऊपर कमर होती है वो कमर धीरे गड्ढे मतलब कमर में गड्ढा आने लग जाता है। और बकरी की जो दिलचस्पी होती है वो खाने के लिए ज़्यादा होती है। वो देखना आप कभी भी देखेंगे जो प्रेग्नेंट बकरियां होती हैं वो खाने के लिए ज़्यादा मतलब खाने पे ज़्यादा ध्यान देती हैं, वो खुद ही अपनी डाइट को पूरा करने लग जाती हैं।
और आप जब भी बकरी रखते हैं उन्हें हमेशा सूखी जगह पर रखें। सूखी जगह पर रहने से इनमें काफ़ी सारे रोग नहीं आते हैं, जैसे कि इनके खुर वगैरह ख़राब नहीं होंगे और बहुत सी चीज़ों से बचे रहेंगे, बहुत सी बीमारियों से बचे रहते हैं। और मैंने केवल बकरियाँ ही नहीं पाली हैं, मैंने बत्तख भी पाल रखे हैं, मुर्गियाँ भी पाली हैं, भैंस भी पाल रखी हैं। जैसे कि देख रहे हैं आप, इनके साथ साथ ये भी खा रहे हैं। तो मेरा वैसा कुछ नहीं, मुझे अलग से कुछ करना नहीं पड़ता, बस थोड़ा बहुत ये है कि मुझे चावल बनाना पड़ता है मुर्गियों के लिए, थोड़ा सा अलग से डाइट देना पड़ता है, बाकी सब उसी में खाते हैं। और बाकी मैं ये सब करता हूँ। बाकी मेरी वीडियो अच्छी लगे उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए।